हे डियर स्टूडेंट, आज के क्लास आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि आज के क्लास में हम लोग हिंदी के क्वेश्चन पेपर को ही सॉल्व करेंगे। आप सोचते होंगे कि सर हिंदी का क्वेश्चन पेपर आखिर हम लोग के लिए लेकर के कहां से आए हैं, तो आप वीडियो के लास्ट तक बने रहे, आपको बताया जाएगा कहां से लेकर के आए हैं। तो चलिए गाइस, तो शुरू करते हैं। उससे पहले आप लोग से मेरा छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगा कि अभी तक अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। बिल्कुल आपका तैयारी जीरो प्रतिशत सीधे क्वेश्चन पेपर को ही आप सॉल्व कर सकते हैं। जी हाँ, चलिए गाइस, तो शुरू करते हैं।
तो देखिए सबसे स्क्रीन पे सबसे फर्स्ट क्वेश्चन जो आ गया है, क्या कह रहा है इसमें कि स्नेहमगन शब्द कौन सा समास है? बहुव्रीहि समास, तत्पुरुष समास, द्विंद्व समास, कर्मधारय समास। तो इसका राइट आंसर क्या होगा इसका जल्दी फटाफट आप लोग बताएंगे। तो इसका right answer option number B will be the right answer हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं। विक्रमादित्य शब्द का संधि विच्छेद है, ठीक है, विक्रमा जोड़ द्वितीय, विक्रम जोड़ अद्वितीय, ठीक है, विक्रम जोड़ आदित्य, विक्रमा जोड़ तीय, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, दो का ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, यानी B will be the right answer हो जाएगा, विक्रम जोड़ आदित्य, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पे ध्यान से देखिएगा क्या कह रहा है। शुद्ध वाक्य है, यानी इनमें से शुद्ध वाक्य कौन सा है? आपके सामने चार ठो है, साहित्य और जीवन का घोर संबंध, आपका पत्र धन्यवाद सहित मिला, ठीक है, हमारे सौभाग्यवती कन्या का विवाह होने जा रहा है, ठीक है, हमारी आयुष्मती कन्या का विवाह होने जा रहा है। तो इसका आपको यानी चुनना इसमें से यानी शुद्ध वाक्य जो है, तो ऑप्शन नंबर यानी क्या होगा, option number A will be the right answer हो जाएगा, यानी साहित्य और जीवन का घोर संबंध, ठीक है, तीन का। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पे है। घोड़ा शब्द कौन सा संज्ञा है, यानी घोड़ा शब्द कौन सा संज्ञा है, जातिवाचक, व्यक्तिवाचक, भाव भाववाचक, समूहवाचक। तो इसका राइट आंसर क्या होगा चार का, option number A will be the right answer हो जाएगा, यानी जातिवाचक, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पे, ध्यान से देखिएगा। पांचवा नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि उन्नायक शब्द का संधि विच्छेद है, यानी उन्नायक शब्द का संधि विच्छेद है, उन जोर नायक, उ जोर न्यायक, ठीक है, उसके बाद उत जोर नायक, उन्ना जोर यक। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, तो पांच का आपका राइट आंसर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, C will be the right answer हो जाएगा, उत जोर नायक, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं। क्या कह रहे हैं कि नदी शब्द है, यानी नदी शब्द है, स्त्रीलिंग है, पुल्लिंग है, उभयलिंग है, इनमें से कोई नहीं। तो आपको पता होगा कि नदी जो है वो क्या होगा, यानी स्त्रीलिंग होगा, ठीक है। इसका right answer option number A will be the right answer हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पे है। क्या कह रहा है कि श्याम ने मिठाई खाई कौन कारक है, श्याम ने मिठाई खाई करण कारक, ठीक है, कर्ता कारक, संप्रदाय कारक, अपर्दन कारक। तो सात का क्या हो जाएगा आपका, option number B will be the right answer हो जाएगा, यानी कर्ता कारक। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं। क्या कह रहा है इसमें, अनुराग शब्द का विलोम होगा, निराग, विराग, विराग, ठीक है, द्विराग, ठीक है। इसका क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर, तो आठ का आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, यानी C will be the right answer हो जाएगा, ठीक है, विराग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पे ध्यान से देखिएगा क्या कह रहा है इसमें, यथार्थ शब्द का संधि विच्छेद है, यथार्थ शब्द का संधि विच्छेद है यथा जोड़ थर अर्थ, ठीक है, यथा जोड़ अर्थ, यथा जोड़ अर्थ, उसके बाद यथा जोड़ रथ क्या हो जाएगा? तो राइट आंसर क्या होगा? नाइन नंबर का option number C will be the right answer हो जाएगा, ठीक है, यथाजोर अर्थ। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पे है। पदबंध पदबंध के कितने प्रकार हैं? दो, तीन, चार, पाँच। तो जैसे पता होगा कि पदबंध के जो प्रकार होते हैं यानी कितना है, दस का option number B will be the right answer हो जाएगा, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं। मोर शब्द का पर्यायवाची है शाड़ंग, उड़ंग, अह, का, कतरा, कातरंड, ठीक है। तो आपको पता होगा मोर शब्द का जो पर्यायवाची होगा तो ग्यारह का ऑप्शन नंबर ए होगा, यानी सारंग हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पे है। क्या कह रहा है, कहता है कि प्रकाश शब्द का लिंग निर्णय करें, स्त्रीलिंग, पुल्लिंग, उभयलिंग, इनमें से कोई नहीं। तो पता होगा कि प्रकाश शब्द का जो लिंग निर्णय है क्या क्या होगा, यानी बारह का ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, यानी B will be the right answer हो जाएगा, यानी पुल्लिंग है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं। क्या कह रहा है इसमें कि बनावट के अनुसार शब्द के कितने भेद होते हैं? दो, चार, तीन, छः, ठीक है। बनावट के अनुसार शब्द के कितने भेद है? तो तेरह का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यानी option number C will be the right answer हो जाएगा, ठीक है, तीन। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं। क्या कह रहा है कि यहाँ से चले जाओ वाक्य है, यहाँ से चले जाओ वाक्य है, प्रश्नवाचक, आगा, आगा, आगाबोधक, उसके बाद क्या विस्मयादि बोधक, उसका क्या संकेतवाचक हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, यानी चौदह का ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, option number B will be the right answer हो जाएगा, ठीक है, यानी आगा बोधक हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पे क्या कहलाता है कि अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मारना मुहावरे का अर्थ है, यानी अपने पाँव पर आप, आप कुल्हाड़ी मारना का मुहावरे का अर्थ क्या होगा, कुल्हाड़ी से मारना, अपनी हानि आप करना, ठीक है, कुल्हाड़ी से काटना, अपना मतलब निकालना। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, जैसे कि पता होगा कि अपनी हानि आप करना। चलिए ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं। बालक शब्द में प्रत्यय है, तो बालक शब्द में प्रत्यय क्या होगा, तो आपको पता होगा कि प्रत्यय जो होगा वो लास्ट में होता है, ठीक है, तो लास्ट वाला अक्षर यानी प्रत्यय होगा, अगला वाला क्या हो गया, ठीक है, तो प्रत्यय में क्या हो जाएगा, यानी सोलह नंबर का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यानी option number B will be the right answer हो जाएगा, ठीक है, ठीक है, बालक। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं। बदनाम शब्द में उपसर्ग कौन सा होगा, ठीक है, तो उपसर्ग यानी इनमें से यानी कौन होगा, सत्रह का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यानी option number B will be the right answer हो जाएगा, नहीं, ठीक है, option number B will be the right answer हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके, सॉरी इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर डी होगा, सॉरी ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि उपसर्ग बोल रहा है ना बदनाम का, ठीक है, option number D will be the right answer हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं। रात हुई और तारे निकले वाक्य है, रात हुई और तारे निकले वाक्य, सरल वाक्य, ठीक है, साधारण वाक्य, संयुक्त राज्य, संयुक्त वाक्य, ठीक है, उसके बाद मिश्र वाक्य, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या होगा आपका, अठारह का जो आपका राइट जो आंसर हो जाएगा तो option number B will be the right answer हो जाएगा, ठीक है, साधारण वाक्य। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपकी स्क्रीन पे क्या कहलाता है, महात्मा शब्द कौन सा समास है, बहुव्रीहि समास, कर्मधारय समास, द्वंद्व समास, तत्पुरुष समास, क्या हो जाएगा, यानी उन्नीस का आपका राइट आंसर ये बहुव्रीहि समास कौन सा हो जाएगा, यानी option number B will be the right answer हो जाएगा, यानी कर्मधारय समास हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं।
इसे कौन सा स्वीकार करेगा सर्वनाम, यानी इसे कौन ना स्वीकार करेगा सर्वनाम, अनिश्चयवाचक, ठीक है, संबंधवाचक, प्रश्नवाचक, निजवाचक। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बीस का आपका option number C will be the right answer हो जाएगा, ठीक है, प्रश्नवाचक हो जाएगा। चलिए क्या करा के नौ नववधु शब्द कौन सा समास है? कर्मधारय समास हो जाएगा या तत्पुरुष समास होगा या बहुव्रीहि समास या अव्ययीभाव समास होगा। तो पता होगा कि ट्वेंटी वन का आपका जो राइट आंसर हो जाएगा तो ऑप्शन नंबर क्या होगा, यानी A will be the right answer हो जाएगा, ठीक है, कर्मधारय समास। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पर मैदान शब्द का विशेषण है, मैदान, मैदानी, ठीक है, उसके बाद क्या मैदानी, मैदोना, ठीक है, राइट आंसर क्या होगा इसका? बाईस का option number C will be the right answer हो जाएगा, यानी मैदानी, ठीक है। तो चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं। इसमें क्या कह रहा है कि पढ़ने योग्य के लिए एक शब्द है, पठन, पठनीय, पढ़ाकू, पठ। तो राइट राइट आंसर क्या हो जाएगा ट्वेंटी थ्री का, यानी पढ़ने के लिए, तो ऑप्शन नंबर यानी क्या हो जाएगा, यानी पठनीय, ठीक है, option number B right answer हो जाएगा। भला शब्द कौन सा विशेषण है, यानी भला शब्द में कौन सा विशेषण है, संख्यिक विशेषण, सार्वजनिक विशेषण या गुणात्मक विशेषण या परिणाम बोधक विशेषण। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यानी ट्वेंटी फोर का option number C right answer हो जाएगा, ठीक है, गुणवाचक विशेषण, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं। व्याकुल शब्द का संधि विच्छेद है, ठीक है, वी जोर आकुल, वया जोर कुल, उसका किया विया जोर कुल, उसके बाद व्याकु जोर लॉ, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा ट्वेंटी फाइव का option number A will be the right answer हो जाएगा, वी जोर आकुल। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपके स्क्रीन पर है। विशेष शब्द का विलोम है, यानी अविशेष, अलिप्त, सामान्य, अविशेष, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या होगा ट्वेंटी सिक्स का option number A will be the right answer हो जाएगा, ठीक है, अविशेष। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं। पेट में चूहा कूदना मुहावरे का अर्थ है, पेट में चूहा कूदना मुहावरे का अर्थ क्या होगा, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको पता ही होगा कि भूख लगना होता है तो जोर से जोर की भूख, option number D right answer हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग ने, नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं। क्या अगर फैसला शब्द है, देशज है या विदेशज है या तत्सम है या तद्भव है, ठीक है, तो आपको बताना तद्भव है क्या है। ट्वेंटी एट का राइट आंसर क्या हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, जल्दी बताएंगे इसका आंसर आप लोग, तो इसका आपको आंसर कमेंट सेक्शन में आपको बताना है, ठीक है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं, जिसे क्या कहलाता है, जिसे भय नहीं है, ठीक है, एक शब्द है, जिसे भय नहीं है एक शब्द है, निभे, निभय, अभय, निर्भीक, उसका विभय, ठीक है, राइट आंसर इसको बताना है। ट्वेंटी नाइन का क्या हो जाएगा, यानी option number A will be the right answer हो जाएगा, निभय। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं। क्या कहलाता है कि रचना की दृष्टि से क्रिया को कितने भेद होते हैं, यानी कि रचना की दृष्टि से क्रिया के कितने भेद होते हैं। तो थर्टी का आपका right answer option number B will be the right answer हो जाएगा, यानी दो हो जाएगा, ठीक है। रचना की दृष्टि से क्रिया के कितने भेद होते हैं, यानी दो भेद होते हैं, जिसके रूप से लिंग, वाचन, पुरुष, कारक, काल, आदि के कारण कोई विकार उत्पन्न नहीं होता उसे कहते हैं क्या? क्रिया कहते हैं, अव्यय कहते हैं, विशेषण कहते हैं, सर्वनाम कहते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? थर्टी वन का option number B will be the right answer हो जाएगा। थर्टी वन का ऑप्शन नंबर बी क्या हो गया? अव्ययीभावी। ठीक है, चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं। गिरोह शब्द कौन सा संज्ञा है? समूहवाचक, जातिवाचक, उसके बाद क्या कहलाते हैं? व्यक्तिवाचक, भाववाचक। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यानी थर्टी टू का आपका option number A will be the right answer हो जाएगा, यानी समूहवाचक हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं। क्या कहलाता है कि आगान शब्द कौन सा समास है? यानी आगान शब्द है कौन सा समास है? तो यही देखिए आपके सामने पहला ऑप्शन में तत्पुरुष समास दिया हुआ, कर्मधारय समास दिया हुआ है, द्विगु समास दिया हुआ है, नत्व समास दिया हुआ है। तो उसके थर्टी थ्री का right answer option number A will be the right answer हो जाएगा, यानी तत्पुरुष समास हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं। वह कौन है जो वहाँ भाषण दे रहा है? सर्वनाम क्या होगा? निश्चयवाचक हो जाएगा, अनिश्चयवाचक हो जाएगा, संबंधवाचक हो जाएगा, प्रश्नवाचक हो जाएगा। तो क्या होगा? थर्टी फोर का आपका right answer option number C will be the right answer हो जाएगा। ठीक है, संबंधवाचक हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं। क्रोध शब्द का पर्यायवाची है तूफान, कंज, कोप, खर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? थर्टी फाइव का क्रोध का option number C will be the right answer हो जाएगा, यानी कोप हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं। संपूर्ण क्रांति किस लेखक की रचना है? यानी जयप्रकाश नारायण, रामधारी सिंह दिनकर या बालकृष्ण भट्ट या चंद्रधर शर्मा गुलेरी। तो थर्टी सिक्स का आपका right answer option number A will be the right answer हो जाएगा, यानी जयप्रकाश जयप्रकाश नारायण। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं। सुदृढ़ गोष्ठी गोष्ठी किसे कहते हैं? ठीक है, चबूतरे पर बैठकर आपस में बात करने को, या स्कूली लड़कों के बातचीत को, या यूरोप के यूरोप के कवि कला प्रावीण विदनमंडी को, या दो बुढ़ियों की बातचीत को। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? थर्टी सेवन का आपका right answer option number C will be the right answer हो जाएगा, यानी यूरोप के काव्य कला प्रवीण दुंड मंडली को। ठीक है, right answer option number C. क्या कह रहा है? लहना सिंह को भतीजी का क्या नाम था? यानी लहना सिंह के भतीजी का क्या नाम था? तो आपको पता ही होगा। थर्टी एट का right answer option number A will be the right answer हो जाएगा, यानी कीरत सिंह। ठीक है, चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं। उसने कहा था कहानी में पलटन का विदूषक कौन था? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? यानी थर्टी नाइन का option number B will be the right answer हो जाएगा। ठीक है, वजीर आसिन। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं। निम्न में से कौन लेखक थियोसोफिकल सोसाइटी से जुड़े थे हुए थे? ठीक है, तो आपके स्क्रीन पे चार ऑप्शन है। चालीस का आपका right answer option number D will be the right answer हो जाएगा, यानी उदय प्रकाश। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं। उदय प्रकाश किस पत्रिका के संपादक सहायक संपादक थे? उदय प्रकाश किस पत्रिका के सहायक संपादक थे? तो फोर्टी वन का right answer option number D will be the right answer हो जाएगा, यानी इंडिका इंडिका टुडे। ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा। शिक्षा पाठ के रचयिता कौन है? मोहन राकेश, सचिनानंद, हीरा हीरानंद या वत्सयान अगे। ठीक है, मलयज जय जय कृष्णमूर्ति। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? फोर्टी टू का आपका option number D will be the right answer हो जाएगा। ठीक है, जय कृष्णमूर्ति हो जाएगा। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं। तिरछी कहानी किस शैली में लिखी गई है? तिरछी कहानी किस शैली में लिखी गई है? फोर्टी थ्री का राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B will be the right answer हो जाएगा, यानी आत्मकथा शैली में लिखा गया है। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं। मलिलज का मूल नाम है नरपत श्रीवास्तव, राहुल श्रीवास्तव, निर्मल जी श्रीवास्तव या भरत जी श्रीवास्तव। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? फोर्टी फोर का option number D will be the right answer हो जाएगा, यानी भरत जी श्रीवास्तव हो जाएगा। देहरादून में अपर अप्रेंटिस की नौकरी किस लेखक ने की? ठीक है, आपकी स्क्रीन पे चार ऑप्शन है, ओम प्रकाश वाल्मीकि ने, भगत सिंह ने, मलिलज ने, नामवर सिंह ने। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? फोर्टी फाइव का option number D will be the right answer हो जाएगा। ठीक है, यानी नामवर सिंह ने किया था। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं। क्या कहलाता है इसमें कि नामवर सिंह द्वारा लिखित प्रगति और समाज क्या है? एकांकी है, आत्मकथा है, यात्रा वृत्तांत है या निबंध है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? फोर्टी सिक्स का option number D will be the right answer हो जाएगा। ठीक है, निबंध। चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपकी स्क्रीन पे क्या कहलाता है। मोहन डाकेश के बचपन का नाम क्या था? मदन मोहन गुलानी या जयवीर गुगलानी या त्रिपुरारी गुगलानी या शिवशरण गुगलानी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? फोर्टी सेवन का option number A will be the right answer हो जाएगा। ठीक है, मदन मोहन, मदन यानी मदन मोहन गुगलानी। ठीक है, चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं। बहुत ही इजी क्वेश्चन है। क्या कहलाता है? बालू की डगरों के बीच कोई खोई सी रह गई है ये धाराएं जो कभी वर्णश्री के ढके वक्ष स्थल में किल किल कलती रहती है थी। उसके बाद प्रस्तुत भंगित किस पाठ की है? तो ये देखिए आपकी स्क्रीन पे चार ऑप्शन है, इसका राइट आंसर आपको बताना है। ठीक है, चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करते हैं जो आपकी स्क्रीन पे है। जगदीश चंद्र माथुर द्वारा लिखा गया ओ सदानीरा कैसा निबंध है? ठीक है, व्यंग्यात्मक या व्यक्ति व्यक्तित्व भाव और वस्तु प्रधान, ठीक है, हास्य प्रधान, ललित्य प्रधान हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? फोर्टी नाइन का option number D will be the right answer हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन को हम देखते हैं फिर। सूरदास किस भाषा में महान कवि है? राजस्थानी, ब्रज भाषा, खड़ी बोली या अवधि। ठीक है, राइट आंसर क्या हो जाएगा? फिफ्टी का option number B will be the right answer हो जाएगा, यानी ब्रज भाषा। चलिए।